नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और दोस्तों हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं MCA T10 BASH CHAMPIONSHIP के आज के मुकाबले के बारे में, जो खेले जाने हैं नॉर्थन स्ट्राइकर्स और साउथर्न हिटर्स दोनों ही टीमों के बीच में। दोस्तों टीम के कॉम्बिनेशन को सेट करने से पहले बात करते हैं थोड़ी सी दोस्तों इस टूर्नामेंट के बारे में, क्योंकि दोस्तों क्या है, 14 दिसंबर से ये टूर्नामेंट चालू हुआ था, इसके बाद दो बार बीच में इसको रोकना पड़ा है। दोस्तों इसका कारण ये रहा है कि यहाँ पर बारिश काफ़ी ज़्यादा दोस्तों इस टूर्नामेंट में खलल कर रही है। और ऐसे में दोस्तों बात करें तो इसके बाद जो टूर्नामेंट हुआ है, यानी अब स्टार्ट दोबारा हो गया है और ऐसे में सेमीफाइनल और फाइनल के मुकाबले होने हैं। तो जो आज का मुकाबला दोस्तों होने वाला है ये सेमीफाइनल दूसरा होने वाला है। दोस्तों ऐसे में बात करें नॉर्थन स्ट्राइकर्स के बारे में तो ये टीम ऐसी किस्मत वाली रही है कि इसके द्वारा खेले गए पांचों के पांच मुकाबलों में किसी प्रकार की बारिश नहीं हुई है। और दोस्तों ऐसे में चार मुकाबले इन्होंने जीते हैं और एक ही मुकाबले में इन्हें हार मिली है। वहीं अगर बात करें साउथर्न हिटर्स के बारे में तो पांच मुकाबले तो इन्होंने भी खेले हैं, लेकिन मात्र एक मुकाबला जीता है, दो मुकाबले हारे हैं और दो मुकाबले इनके ऐसे रहे हैं जिनका किसी प्रकार से रिजल्ट नहीं निकला है। दोस्तों बात करें यदि अपन फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर के बारे में तो ये स्कोर 85 से लेकर 90 के बीच में आज के मुकाबले में रहने वाला है। दोस्तों अब बात करने वाले हैं हम विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ, देखने वाले हैं कौन से ऐसे प्लेयर हैं जिन्हें हम अपनी टीम में शामिल करने वाले हैं और कौन से ऐसे प्लेयर हैं दोस्तों जिन्हें हम यहां से ड्रॉप करने वाले हैं। तो जुड़े रहिए आप हमारे साथ वीडियो के अंत तक। और यदि दोस्तों आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। TELEGRAM CHANNEL से यदि आप नहीं जुड़े हैं तो TELEGRAM CHANNEL पर आप जरूर आ जाइए, क्योंकि दोस्तों आफ्टर टॉस जो भी इन्फॉर्मेशन होती है वो हम यहीं पर आपके लिए प्रोवाइड कराते हैं और ग्रैंड लीग और हेड टू हेड लीग की टीमें भी दोस्तों हम TELEGRAM CHANNEL पर ही आपके लिए देते हैं। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, बड़ी आसानी से आप वहां से हमसे जुड़ सकते हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आती है दोस्तों तो वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करें और कमेंट करना दोस्तों बिल्कुल ना भूलें। जरूर बताएं दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है। तो शुरुआत करने वाले हैं अपन विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ में। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं मोहम्मद हकीम हरिसन के बारे में। तो ये प्लेयर शुरुआत के दो मुकाबले नहीं खेला है, इसके बाद तीन मुकाबले खेले हैं, वहां पर दोस्तों 12, 1 और 41 रन की पारी इस प्लेयर ने खेली है और आपको दोस्तों तीसरे और चौथे नंबर पर ये बैटिंग करते हुए दिखने वाले हैं। तो निश्चित तौर पर हेड टू हेड स्मॉल लीगों के लिए आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें दोस्तों अपन एनुल हफीज के बारे में तो चौथे और पांचवें नंबर पर यह भी आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखने वाले हैं, लेकिन दोस्तों SH की टीम से ये दिखने वाले हैं। और अभी तक बात करें तो इनके द्वारा जो चार मुकाबले खेले गए हैं दोस्तों, पांच मुकाबले जो खेले गए हैं, पहले मुकाबले में एक रन बनाया है, दूसरे में बैटिंग नहीं आई है और तीसरे मुकाबले में दोस्तों 18, 1 और दोस्तों लास्ट मुकाबले में फिर बैटिंग नहीं आई है। दोस्तों दो मुकाबले तो ऐसे रहे हैं बारिश के कारण बैटिंग नहीं आई है, लेकिन बात करें इनके ओवरऑल रिकॉर्ड के बारे में तो 13 मुकाबलों में एक पच्चीस रन बनाए हैं इन्होंने अभी तक और इसमें अट्ठाईस रन का सर्वश्रेष्ठ रहा है, यानी एवरेज भी दोस्तों काफ़ी कम है। और ये जो स्कोर है ये इस टूर्नामेंट के पहले का है, तो निश्चित तौर पर देखा जाए तो हेड टू हेड के लिहाज से और स्मॉल लीगों के हिसाब से आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। वहीं ग्रैंड लीग में भी दोस्तों आप लेते हैं तो आप तभी इनको लें जब आप ज़्यादा टीमें ग्रैंड लीग की बना रहे हैं। और ऐसे में आप बात करें एनुअल हकीम के बारे में, इनके द्वारा पाँचों के पाँच मुकाबले तो खेले गए हैं, लेकिन दोस्तों इनकी बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे सातवें आठवें नंबर पर रहा है और ऐसे में मात्र एक ही बार बैटिंग आई है दोस्तों, यहाँ पर भी इन्होंने कोई गेंद नहीं खेली है। तो निश्चित तौर पर इस प्लेयर को तो आप किसी भी लीग से ड्रॉप कर सकते हैं। अब बात करने वाले हैं अपन देवेंद्र मोगान के बारे में। दोस्तों साउथर्न हिटर्स के लिए ये प्लेयर लगातार चौथे नंबर पर आपको बैटिंग करते हुए दिखने वाले हैं। पुराने रिकॉर्ड्स इनके ठीक ठाक हैं, लेकिन अच्छी बात दोस्तों ये है कि ये बॉलिंग भी करते हैं, हर मैच में आपको दो ओवर कंप्लीट कर कर दे रहे हैं और अभी तक दोस्तों इस टूर्नामेंट में तीन विकेट भी निकाल चुके हैं। तीन मुकाबले इनके द्वारा खेले गए हैं और ऐसे में दोस्तों 22 रन की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी भी रही है। तो निश्चित तौर पर दोस्तों आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। और दोस्तों बात करें ग्रैंड लीग के लिहाज से तो वहां पर आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। अब बात करने वाले हैं दोस्तों मोहम्मद गुलरेज के बारे में। तो लगातार दोस्तों लगातार एनएस टीम के लिए ये प्लेयर ओपन कर रहा है और ऐसे में बात करें पहले मुकाबले में पच्चीस, इसके बाद पंद्रह, इसके बाद छः और छप्पन रन की पारी दोस्तों इन्होंने खेली है। लास्ट मुकाबले में हालांकि इन्होंने बैटिंग नहीं की है, लेकिन दोस्तों आप देख सकते हैं t10 क्रिकेट के हिसाब से काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस अभी तक रहा है और दोस्तों छप्पन रन की एक शानदार पारी भी इनके बल्ले से रही है। और दोस्तों निश्चित तौर पर और ये प्लेयर दोस्तों ऐसा है कि यदि ये विकेट कीपरिंग करता है दोस्तों, वैसे तो प्रॉपर विकेट कीपर है, लेकिन दोस्तों कभी-कभी ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेते हैं। तो ऐसे में यदि विकेट कीपरिंग करता है तो वहाँ भी दोस्तों आपको फायदा मिलने वाला है, एक आध दो कैच लेते हैं तो निश्चित तौर पर दोस्तों आपको पॉइंट मिलने वाले हैं। वहीं बॉलिंग की बात करें तो दोस्तों पिछले दो मुकाबलों से ये बॉलिंग भी कर रहे हैं, हालांकि ओवर एक एक ही फेंके हैं पर दोनों मुकाबलों में दो विकेट भी ले चुके हैं। तो ये प्लेयर दोस्तों टीम में तो आपको रखना है, लेकिन बात करें ग्रैंड लीग के लिहाज से तो डिफरेंट पिक के तौर पर आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि यदि बॉलिंग करते हैं और एक आध विकेट निकालते हैं तो निश्चित ही दोस्तों ये आपके लिए डिफरेंट पिक रहने वाला है। अब बात करने वाले हैं मोहम्मद शियादत रामली के बारे में। चालीस परसेंट के आसपास लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। नंबर तीन पर दोस्तों ये आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखने वाले हैं। पहले मुकाबले में पंद्रह, इसके बाद चार, इसके बाद दस और इसके बाद बीस रन की पारी इन्होंने खेली है। यानी दोस्तों देखा जाए इस प्लेयर के बारे में और दोस्तों नीचे आएगा आपको रामली। दोस्तों ये दोनों ही प्लेयर ऐसे हैं, इनमें से आपको एक प्लेयर लेकर अपनी टीम में चलना है, क्योंकि दोस्तों नॉर्थन नॉर्थन स्ट्राइकर्स के लिए ये प्लेयर भी नंबर तीन पर बैटिंग करता है और पहले मुकाबले में बत्तीस बनाए हैं, इसके बाद बैटिंग इन्होंने नहीं की है, इसके बाद छः और पाँच रन बनाए हैं। यानी यहाँ से देखें दोस्तों तो दोनों ही प्लेयर दोस्तों लगभग समान हैं। और ऐसे में यदि बात करें रामली के बारे में तो दोस्तों इनके रिकॉर्ड थोड़े अच्छे हैं। आठ मुकाबलों में दो सौ दस रन ये बना चुके हैं। ऐसे में दोस्तों एक पारी टी टेन क्रिकेट में अठासी रनों की इनके बल्ले से निकली है। दोस्तों निश्चित तौर पर आप यदि रामली प्लेइंग करते हैं तो आप इन्हें अपनी टीम में शामिल जरूर कर सकते हैं। और दोस्तों निश्चित तौर पर ये प्लेयर खेलने वाला है क्योंकि दोस्तों ड्रॉप हुए थे, इसके बाद काफ़ी ज़्यादा गैप मिल चुका है। अब बात करने वाले हैं ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में, तो हेड टू हेड और स्मॉल लीगों में बीरनदीप सिंह दोस्तों ऐसा प्लेयर है जिसे आप कैप्टन और वाइस कैप्टन जरूर ट्राई करने वाले हैं, क्योंकि लगातार अपनी टीम के लिए ये प्लेयर ओपन करता है। पहले मुकाबले में बीस, दूसरे मुकाबले में ताबड़तोड़ 92 रनों की पारी इन्होंने खेली है दोस्तों। इसके बाद 20 और इसके बाद 13 रन की पारी खेली है, इसके बाद तीन रन लास्ट मुकाबले में बनाए हैं। पर अच्छी बात दोस्तों ये है कि ये दो ओवर पूरे मुकाबलों में कंप्लीट करते हुए आए हैं। और ऐसे में दोस्तों विकेटों की बात करें तो लास्ट मुकाबले में तीन विकेट निकाल कर दिए हैं, इससे पहले एक विकेट निकाला है, इससे पहले एक विकेट निकाला है, हालांकि इससे पहले दोस्तों विकेट नहीं मिले हैं। तो निश्चित तौर पर बात करें बॉलिंग लिहाज से और बैटिंग लिहाज से आप इन्हें कैप्टन और वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कर सकते हैं किसी भी प्रकार की लीग में। अब बात करने वाले हैं सैयद अजीज़ के बारे में, तो नब्बे परसेंट लोगों ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों साउथर्न हिटर्स के लिए ये प्लेयर लगातार ओपन कर रहा है। पहले मुकाबले में अठारह बनाए थे, उसके बाद सत्ताईस, इसके बाद सोलह और इसके बाद इकतालीस रनों की शानदार पारी इन्होंने खेली है। अच्छी बात दोस्तों ये है कि बॉलिंग में भी दो ओवर ये प्लेयर कंप्लीट कर रहा है और पिछले दोनों मुकाबलों में एक एक विकेट निकाले हैं। दूसरों इससे पहले वाले मुकाबले में विकेट नहीं मिला है, लेकिन एक बार फिर पहले मुकाबले में विकेट लेने में ये कामयाब रहे थे। तो ऐसे में दोस्तों ये प्लेयर भी आप आसानी से वाइस कैप्टन, कैप्टन किसी भी प्रकार की लीग में बना सकते हैं, खासतौर पर head to head small league में आप इन्हें ट्राई जरूर कर सकते हैं। बात करेंगे दोस्तों नाजरुल रहमान के बारे में, तो दोस्तों साउदर्न हिटर्स के लिए ये अजीज के साथ ही ओपन करने आते हैं, यानी नंबर एक पर दोस्तों बैटिंग कर रहे हैं। पहले मुकाबले में तीस, इसके बाद सैंतीस रन की पारी खेली है, फिर पंद्रह और चार रन की पारी खेली है। दोस्तों ये वैसा बॉलर है जो आपको एक ओवर करता हुआ दिखने वाला है, क्योंकि पिछले तीनों मुकाबलों में एक एक ओवर उन्होंने फेंका है। हालांकि लास्ट मुकाबले में विकेट नहीं मिला है, लेकिन उससे पहले एक एक विकेट ये टीम के लिए निकाल चुके हैं। यानी निश्चित तौर पर आप इन तीनों प्लेयरों को हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में शामिल करने वाले हैं और अल्टरनेट उस हिसाब से दोस्तों आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी इस प्लेयर, तीनों प्लेयरों में से किसी एक को ट्राई करने वाले हैं। दोस्तों अब बात करेंगे अपन दोस्तों इसके अलावा बात कर रहे हैं अपन एमल खान के बारे में। दोस्तों ये ऐसा प्लेयर है नंबर चार पर ये बैटिंग कर रहा है, लेकिन दोस्तों इनके स्कोर की बात करें तो कोई खास स्कोर इनके बल्ले से नहीं निकला है। पर अच्छी बात है दोस्तों बॉलिंग ये कर रहे हैं, लगातार पिछले तीन मुकाबलों में दो दो ओवर फेंके हैं और दोस्तों हालांकि दोनों मुकाबलों में बात करें विकेट नहीं मिले, लेकिन सेकंड लास्ट मुकाबले में इन्होंने तीन विकेट निकालने में कामयाबी पाई थी। यानी ऐसे में देखें और शुरुआत के दो मुकाबलों में एक एक ओवर इन्होंने फेंके हैं। यानी ये प्लेयर दोस्तों ऐसा है, देखा जाए दोस्तों तो हेड टू हेड टीम में आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग में आप इन्हें ड्रॉप कर सकते हैं। और यदि ट्राई कर रहे हैं दोस्तों तो आप ऐसे में इन्हें कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि यदि तीन से चार विकेट निकालें तो दो ओवर में तो निश्चित तौर पर आपके लिए फायदेमंद रहने वाले हैं। हेड टू हेड लिहाज से यदि ड्रॉप कर सकते हैं दोस्तों आप करो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बॉलिंग में हमें अच्छे ऑप्शन भी मिलने वाले हैं। दोस्तों बॉलिंग सेक्शन पर हम आ चुके हैं। निश्चित तौर पर इद्रिस एक ऐसा प्लेयर दोस्तों पुराने रिकॉर्ड्स काफी शानदार रहे हैं, पच्चीस मुकाबलों में चौंतीस विकेट इन्होंने निकाल कर दिए हैं और दोस्तों इस टूर्नामेंट में बात करें तो आपको दो ओवर भी कंप्लीट कर कर देने वाले हैं। पिछले मुकाबले में एक विकेट निकाला है, हालांकि उससे पहले दो कोई दो मुकाबले में कोई विकेट नहीं मिले हैं, लेकिन उससे पहले तीन विकेट दो मुकाबलों में निकाल चुके हैं। लेकिन दोस्तों बात करें इनके पुराने रिकॉर्ड्स के बारे में तो दोस्तों ये प्लेयर ऐसा है जो दोस्तों ग्रैंड लीग के लिहाज से बात करें, ऐसा प्लेयर है दोस्तों ये गुच्छों में विकेट निकालता है, यानी विकेट निकालेगा तो दो से तीन विकेट निकाल कर आपको देने वाला है। तो ऐसे में आप इन्हें captain vice captain grand league में ट्राई जरूर करें। अब बात करें दोस्तों लुकमान हाकिमी के बारे में तो ये प्लेयर सिर्फ दो मुकाबले खेले हैं और दोनों मुकाबले में दो दो ओवर फेंके हैं। लास्ट मुकाबले में तीन विकेट लिए, उससे पहले कोई विकेट इन्होंने नहीं लिया है और तैंतीस मुकाबले ये भी खेल चुके हैं, ऐसे में छब्बीस ही विकेट टीम के लिए निकाले हैं। तो हेड टू हेड लिहाज से आप अपनी टीम में शामिल जरूर कर सकते हैं। बात करेंगे पवनदीप सिंह के बारे में, अस्सी परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों पिछले चार मुकाबलों में लगातार इन्होंने दो दो ओवर फेंके हैं, हालांकि पहले ही मुकाबले में एक ओवर फेंका है, लेकिन इसी मुकाबले में दो विकेट टीम के लिए निकाले हैं। और दोस्तों बात करें दो मुकाबलों में इन्हें कोई विकेट नहीं मिला है और लास्ट मुकाबले में भी कोई विकेट नहीं मिला है, उससे पहले एक विकेट निकालकर टीम के लिए दिया है। लेकिन दोस्तों हेड टू हेड लिहाज से आप इन्हें अपनी टीम में जरूर शामिल करें। अब बात करने वाले हैं दोस्तों अपन अनवर रहमान के बारे में, अड़तीस परसेंट लोगों ने शामिल किया है। पिछले तीन मुकाबलों से लगातार दो दो ओवर फेंक रहे हैं, उससे पहले एक ओवर फेंका है, हालांकि विकेट नहीं मिला है, लेकिन दोस्तों लास्ट और थर्ड लास्ट यानी देखा जाए यहाँ पर एक एक विकेट निकालने में ये कामयाब रहे हैं। दोस्तों अब बात करें वहाब ज़ादा के बारे में तो ये प्लेयर ऐसा है जिसे आप दोस्तों सिर्फ ग्रैंड लीग में ट्राई करें। और दोस्तों यदि आप क्रेडिट इशू फंस रहे हैं तो ऐसे में भी आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि शुरुआत के जो मुकाबले रहे हैं पहले मुकाबले में एक ओवर फेंका है, लेकिन इसके बाद लगातार दो मुकाबलों में इन्होंने बॉलिंग नहीं की है। फिर दोस्तों दो दो ओवर फेंके हैं और ऐसे में लास्ट मुकाबले में विकेट नहीं मिला है। दोस्तों ग्राउंड लीग के हम इसलिए कह रहे थे क्योंकि ये बल्लेबाज ऐसा है दोस्तों कुछ मुकाबलों में नंबर चार पर बैटिंग करने आया है, हालांकि स्कोर नहीं किया है, लेकिन दोस्तों ग्रैंड लीग के लिहाज से आप इन्हें डिफरेंट पिक के तौर पर ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह से आप आसानी से टीम तैयार कर सकते हो। यदि बात करें हेड टू हेड के कॉम्बिनेशन के बारे में तो विकेट कीपर आप एक लेकर चले, तीन बल्लेबाज और चार ऑलराउंडर में से दोस्तों आप टीम बना सकते हैं। यदि आप यहाँ पर तीन ऑलराउंडर लेते हैं दोस्तों तो निश्चित तौर पर आप बॉलिंग सेक्शन में एक प्लेयर बढ़ा सकते हैं। इसी कॉम्बिनेशन के साथ आप टीम तैयार करें। वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो वीडियो को लाइक करने में किसी प्रकार की कंजूसी ना करें। कमेंट कर कर जरूर बताएं आपको हमारा वीडियो कैसा लगा है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, और बेल आइकन को प्रेस आप सिर्फ इसलिए कर दें क्योंकि हमारे द्वारा दी गई जानकारी की वीडियो आपको जो भी आती है उनकी नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।